हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी? I hope सभी ठीक होंगे। जैसे कि आपको पता चल गया होगा, इस वीडियो में मैं आपको objective type question solve करवाऊंगा जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये अगर आपके एग्ज़ाम में Geography का सिलेबस है या मैं यूँ कहूँ Climate of india का अगर टॉपिक है तो उन सभी एग्ज़ाम के लिए ये वाले आपके क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, राइट। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हुए सीधा मैं क्वेश्चन शुरू करता हूँ। ये क्वेश्चंस आपके आप ऐसे समझ सकते हो एक किस्म का आपका Test है, राइट। तो चलिए, तो पहला है what percent of Indian terrain receive annual rainfall below 75 centimetre. हमें बताना है कि 75 सेंटीमीटर कितने परसेंट ऑफ इंडिया में ये रेनफॉल होती है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 35%। 35% का टोटल जो इंडियन टेरेन है वहाँ पे बिलो, ध्यान रखना 75 सेंटीमीटर नहीं है, बिलो 75 सेंटीमीटर से कम की रेनफॉल होती है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the driest part of India. Driest part कौन सा है हमारे इंडिया का? ये तो I hope सभी को पता ही होगा इसका आंसर। इसका आंसर आपका हो जाएगा ए पार्ट, वेस्टर्न राजस्थान। क्या आंसर हो जाएगा इसका? वेस्टर्न राजस्थान। वेस्टर्न राजस्थान में बहुत ज़्यादा आपकी क्या होती है, गर्मी पड़ती है। देखिए, और ड्राइएस्ट क्यों है ये? ड्राइएस्ट इसलिए है भी आपको पता है, इस तरह से है ना हमारा मैप है, तो ये जो राजस्थान है यहाँ पे आपकी जो रेनफॉल होती है ना बहुत ज़्यादा कम होती है। कितनी कम होती है? 25 सेंटीमीटर से भी आपकी जो रेनफॉल है वो कम होती है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ड्राइएस्ट पार्ट बोलते हैं। अब ये कम क्यों होती है रेनफॉल, ये हम आगे देखेंगे अगले वाले क्वेश्चंस जो आने वाले हैं। तो आप इतनी बात याद रखो, सबसे कम रेनफॉल भी कहाँ पे होती है आपकी, यहाँ पे वेस्टर्न राजस्थान में। कितनी कम होती है यहाँ पे, 25 सेंटीमीटर से भी कम होती है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं द Climate of india. जो हमारे इंडिया का क्लाइमेट है वो कैसा है, इक्वेटोरियल है, मेडिटेरियन है या कॉन्टिनेंटल है, कौन सा है? तो आपका इसका आंसर हो जाएगा बी पार्ट। हमारे जो एवरेज में अगर बात करनी हो इंडिया का क्लाइमेट कैसा है, हमारा मानसूनल क्लाइमेट है। ओके, अगर और भी कंट्री की बात करनी हो जैसे बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, श्रीलंका हो गया, चाइना हो गया और हमारी इंडिया, इन सभी का अगर मैं बात करूं कैसा क्लाइमेट है तो मानसूनल क्लाइमेट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following does not affect Indian climate. इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो हमारे इंडियन क्लाइमेट को इफेक्ट नहीं करता, या मैं यूं कहूं कम इफेक्ट करता है। मानसून तो सभी को पता करता ही है, प्रॉक्सिमिटी टू इक्वेटर ये भी करता है, existence of Indian ocean, ocean है इसके कारण ही हमारा जो है क्या बोलते हैं उसको, क्लाइमेट इफेक्ट करता है। लेकिन ओशियंस करंट जो है हमारे इंडियन क्लाइमेट को ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following area of Indian subcontinental become the area of low pressure in summer. देखिए ये पहले आपको इस चीज़ को समझने के लिए इस, इस कॉन्सेप्ट का पता होना चाहिए। क्या कॉन्सेप्ट है, जो आपका प्रेशर होता है ना, it is inversely proportional to temperature. Means अगर टेम्परेचर आपका ज़्यादा होगा तो प्रेशर क्या होगा आपका, कम होगा। इतनी सी बात क्लियर हुई होगी। अब देखो ये हमारा इंडिया का मैप है, मैं आपको रफ स्केच बना रहा हूँ, आप ये मत सोचना कि हमारे इंडिया का मैप ऐसा नहीं है। देखो मैं रफ स्केच बना रहा हूँ तो इस तरह से हमारा इंडिया का मैप है। ओके, अब देखो यहाँ पे राजस्थान में आपका जो, अगर मैं यूँ राजस्थान ना बोलूँ या मैं यूँ कहूँ नॉर्थ वेस्टर्न जोन जो है हमारा, ये कौन सा है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये आपका कौन सा है, वेस्ट है, और ये क्या है आपका ईस्ट। नॉर्थ वेस्टर्न जो जोन है यहाँ पे आपकी बहुत ज़्यादा क्या पड़ती है, गर्मी पड़ती है। गर्मी पड़ रही है मीन्स टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, और टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है मीन्स प्रेशर डिक्रीज हो रहा है। बात समझ आ रही होगी। तो यहाँ पे जहाँ पे क्या हो जाता है, आपका प्रेशर बहुत ज़्यादा कम होता है। कहाँ पे, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में। कहाँ पे, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में आपका समर के टाइम पे आपका जो प्रेशर होता है बहुत ज़्यादा कम होता है, और यही जो प्रेशर होता है, कम प्रेशर होने के कारण रेनफॉल का रीज़न बनता है। वो मैं आपको समझाता हूँ आगे। इतनी सी बात सभी को समझ आ गई होगी। गर्मियों के दिन-, दिनों में, समर में यहाँ पे आपका टेम्परेचर क्या होता है, बहुत ज़्यादा कम होता है। टेम्परेचर, सॉरी, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है। टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण आपका प्रेशर क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। South western winds are attracted to Indian subcontinent in rainy season by which of the following method. देखो अभी भी मैंने आपको सिखाया ना पिछले क्वेश्चन में कि यहाँ पे आपका प्रेशर कम हो जाता है, है ना। अब होता क्या है, ये आपका साउथ है, ये आपका नॉर्थ है। मैं एक बार यहाँ पे आपका कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको समझ आए। ओके, ये साउथ है, ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है और ये ईस्ट है, राइट। अब क्या होता है, यहाँ पे आपका प्रेशर कम हुआ था तो यहाँ पे प्रेशर तो चेंज नहीं हुआ। अब जब, जब भी कोई चीज़ फ्लो करती है, it flows from high pressure to low pressure. कहाँ से फ्लो करती है कोई भी चीज़, high pressure to low pressure. जहाँ पे जो हवा होती है ना, हवा का यहाँ पे प्रेशर बहुत ज़्यादा था, हवा क्या करने लगती है, high pressure to low pressure flow करने लगती है। अब जब ये हवा जो high pressure to low pressure flow कर रही होती है, साथ में अपने साथ क्या लेकर जाती है, मॉइस्चर को लेकर जाती है। क्या लेकर जाती है, मॉइस्चर। जैसे यहाँ पे मॉइस्चर पहुँच रहा होता है और साथ साथ में क्या लेके, एक किस्म का, जब हवा High pressure to low pressure जा रही है तो साथ में मॉइस्चर लेके जा रही है। मॉइस्चर लेकर जाने का मतलब क्या, और धीरे धीरे रास्ते में क्या करती जाएगी, बारिश करती हुई जाएगी। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा हुआ था, क्वेश्चन पूछा हुआ था कि साउथ वेस्टर्न इंडिया है ना, जो साउथ वेस्टर्न जो विंड फ्लो करती है, ये था ना हमारा मैप था, मैं यहाँ पे एक बार आपके लिए फिर से बना रहा हूँ इस तरह से, राइट, इस तरह से था। ये जो पोर्शन है ये कौन सा आपका साउथ वेस्टर्न है। बोलता है साउथ वेस्टर्न जो विंड फ्लो करती हैं, जो अट्रैक्ट होती हैं subcontinent in rainy season by which of of the following, किसके कारण होती है, ये होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए पार्ट, यानी कि क्या, low pressure in north western India. यहाँ पे लो प्रेशर होने के कारण आपका साउथ वेस्टर्न जो विंड फ्लो करती हैं इसके कारण फ्लो करती हैं। क्यों, किसके कारण, low pressure in north western India. और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में लो प्रेशर क्यों हुआ था, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है। टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण, टेम्परेचर ज़्यादा होने के कारण आपका जो प्रेशर होता है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, है ना। ये बताया मैंने रिलेशन आपको, तो ये सारी चीज़ें आपने सीख ली होंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The coastal Andhra Pradesh and Orissa have to face which of the following calamity. ये तो सभी को पता होगा, जो उड़ीसा और आंध्र प्रदेश है, है ना, आंध्रा और उड़ीसा, ये हमारा इंडिया का मैप, राइट, इस तरह से यहाँ पे इस जो ये जो वाला जोन जो है यहाँ पे, यहाँ पे बोलता है आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में आपकी कौन सी क्लाइमेटी आती है। और आपको पता है ना यहाँ पे आपका किसका अटैक होता है, साइक्लोन्स का अटैक होता है, है ना। तो यहाँ पे आपका किसका अटैक होता है, साइक्लोन्स का अटैक होता है। रीजन वही रहता है, यहाँ पे भी सेम रीजन रहता है, लो प्रेशर हो जाता है, उसके कारण यहाँ पे साइक्लोन्स आते हैं। आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में लो, लो प्रेशर हो चुका होता है, इसलिए आपकी क्या होती है, हवा फ्लो करने लगती है, इतनी ज़्यादा हवा फ्लो करने लगती है, साथ में वाटर आ जाता है, जिसके कारण क्या क्रिएट होता है आपका, साइक्लोन्स क्रिएट हो जाते हैं, बन जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following receive heavy rainfall. इसका मैंने आपको आंसर बताया A part, cyclone. Eighth question, which of the following receive heavy rainfall in month of October and November. देखिए एक ऐसा जोन है हमारे पास जब सर्दियों के दिनों में October and November rainy season में वहाँ पे बारिश नहीं होती है, रेनी सीजन में वहाँ पे बारिश नहीं होती है। अगर मैं एग्जैक्ट नाम बताऊँ स्टेट का तो वो कौन सी आपकी तमिलनाडु, ठीक है। लेकिन जब ये कौन सा रेनी सीजन, कौन सा सीजन होता है, रेनी सीजन वो सीजन होता है जब आपकी क्या चल रही होती है, कौन सी हवा चल रही होती है, साउथ western. South western जो विंड फ्लो करती है ना, उसको हम बोलते हैं मानसून। क्या बोलते हैं उसको हम? मानसून बोलते हैं। उस समय आप, आपका आता है मानसून। अब क्या होता है, इस ये, ये जो टाइम पीरियड होता है ना, अक्टूबर और नवंबर, इस समय आपका शुरू हो जाता है रिवर्सल ऑफ मानसून। कौन सा शुरू हो जाता है? Reversal of monsoon. Monsoon क्या कर रहा होता है? रिट्रीट कर रहा होता है अपना पाथ को। तो पहले जब ये मानसून वाली हवा चलती है, जब मानसून का टाइम होता है, उस टाइम पे ये जो कोरमंडल कोस्ट है यहाँ पे बारिश नहीं होती है, यहाँ पे बारिश नहीं होती है। लेकिन जब ये मानसून लौट रहा होता है वापस, जब ये वापस लौट रहा होता है, रिट्रेट कर रहा होता है अपने पाथ को, तब यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो इससे हम क्या बोलते हैं? कोरमंडल कोस्ट। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? अक्टूबर और नवंबर में आपकी कहाँ पे ज़्यादा हैवी रेनफॉल होती है, तो वो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? कोरमंडल कोस्ट हो जाएगा। कई बार ये जो मानसून होता है, इस मानसून का नाम रखते हैं, ये रिट्रेटिंग जो मानसून है, इस रिट्रेटिंग मानसून का नाम क्या होता है? North western, sorry north east. कौन सा? नॉर्थ ईस्ट मानसून भी नाम देते हैं इसको, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन भी आप एग्जाम में आ जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following receive rainfall by the north eastern monsoon. अभी भी मैंने बताया ना, नॉर्थ ईस्टर्न मानसून, ये रिट्रेटिंग क्या बोलते हैं इसको? रिट्रेटिंग, जब मानसून जा रहा होता है अक्टूबर और नवंबर के मंथ में। तो कोरमंडल कोस्ट मैंने अभी भी बताया यहाँ पे बारिश होती है। तो यहाँ पे मैं जब आपको समझा रहा था, मैंने तभी आपको बोला था तमिलनाडु में उस समय समय बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? तमिलनाडु। तो which of the following receive rainfall by the north eastern monsoon. North eastern monsoon किसके की वजह से आपकी कहाँ पे रेनफॉल होती है? It is Tamil Nadu, ठीक है। यहाँ पे तमिलनाडु में आपकी जो रेनफॉल होती है किसके कारण? South western, south western monsoon के कारण रेनफॉल यहाँ पे नहीं होती। ध्यान में रखना है, यहाँ पे किसके कारण बारिश होती है आपकी? नॉर्थ ईस्टर्न के कारण। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। नेक्स्ट देखते हैं मैच द फॉलोइंग, मैं डायरेक्टली आपको बता रहा हूँ। तो क्या होगा, जैसे ट्रॉपिकल एवरग्रीन, पहले देखो आपको किस किस के आंसर पता हो सकते हैं यहाँ पे। देखिए मैंग्रोव का तो सभी को पता होगा ना, तो डी जो ऑप्शन है इसके साथ कौन सा वेस्ट सूट करेगा आपका? इसके साथ वेस्ट सूट करता है आपका वेस्ट ऑफ बंगाल। मैंग्रोव आपके जो फॉरेस्ट कहाँ पे पाए जाएंगे? वेस्ट ऑफ बंगाल में पाए जाएंगे। अब टेम्परेट जोन की बात करनी हो, टेम्परेट जोन कहाँ पे आपका? नीलगिरी में, ठीक है। मानसून की बात करनी हो, मानसून कहाँ पे? शिवालिक, ठीक है। और ट्रॉपिकल एवरग्रीन की बात करनी हो तो ये कौन सा आपका? शिलो। आपको पहले जो मैच द फॉलोइंग जब भी क्वेश्चन आते हैं, जो आपको आंसर पता है पहले उसको ढूंढो। तो जैसे मैंने मैंग्रोव को पकड़ा डी, डी का क्या होगा? थ्री। तो डी देखो ढूंढो पहले, डी थ्री, ये वाला ऑप्शन हो सकता है, ये वाला भी ऑप्शन हो सकता है। तो, तो आपका बी ऑप्शन और डी ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा।
नेक्स्ट देखा मैंने, चलो मान लो बी मानसून, मानसून का आंसर क्या है? शिवालिक, तो बी को पकड़ लो, यहाँ पे फोर है और इसके हिसाब से यहाँ पे क्या है वन, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ये वाला आंसर सही हो जाएगा। C part is the right answer. बाकी आप मैच करके देख लेना, सी पार्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, where does the heat come in environment. बहुत इजी क्वेश्चन है। हीट इन्वायरमेंट कहाँ से आती है? इन्वायरमेंट में हीट कहाँ से आती है? आइसोलेशन से आती है, कंडेंसेशन से आती है, रेडिएशन से आती है या कन्वेंशन से आती है। देखिए ये सारे मेथड हैं आपके, आपके कहाँ से किसके हीट के आने के, लेकिन जो हमारे इन्वायरमेंट में जो हीट आती है सन से, वो किसके कारण आती है? It is from radiations. कैसे आती है? रेडिएशन से, पता है ना, जो सन से रेडिएशंस आती हैं अर्थ पे स्ट्राइक करती हैं, अर्थ भी हीट हो जाती है, अर्थ फिर से रेडिएशन को रीएमिट करती है और ये यहाँ पे ये कैच कैचअप होके, है ना, जहाँ पे क्या है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड इसको ऑब्जॉर्व करके रखती है अपने पास। तो इस तरह से हमारे इन्वायरमेंट में हीट आती है। तो बेसिकली अगर मैं आपको पूछूं किसके कारण आई, सी ऑप्शन, रेडिएशन के कारण। नेक्स्ट चलते हैं, Chennai receive less rainfall by south western monsoon than other places because. ये वही क्वेश्चन आ जाएगा साउथ वेस्टर्न में, मैंने बताया था ना तमिलनाडु में आपके साउथ वेस्टर्न की वजह, साउथ वेस्टर्न की वजह से जो मानसून आता है, साउथ वेस्टर्न जो मानसून होता है उसके कारण वहाँ पे रेनफॉल नहीं होती है। तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, बोलता है Chennai receive less rainfall by south western monsoon than other places, क्यों ऐसा क्यों होता है? तो यहाँ पे जो आंसर्स दिए हुए हैं उनको देखेंगे अगर हम, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला, monsoon travel parallel to the Coromandel coast. देखो जब ये मानसून जा, ये जो हवा चल रही होती है ना मानसून के साथ में मॉइस्चर लेके जा रही होती है, तो ये बिल्कुल कोरमंडल कोस्ट के बिल्कुल क्या चली जाती है, पैरेलल में चली जाती है। पैरेलल मीन्स उसके पास से गुजरती हुई चली जाती है, उस वहाँ पे मॉइस्चर को नहीं देख के जाती है, मीन्स बारिश नहीं होगी। दूसरा, Chennai is very hot place and do not allow humidity to evaporate. दूसरा भी सही है कि इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है चेन्नई में कि जो आपका ह्यूमिडिटी है उसको एवेपोरेट नहीं हो-, होने देती, और आपको पता होगा एवेपोरेशन होगी तो उसके बाद ही बारिश आएगी ना, समझ आ रही होगी बात, ये भी ऑप्शन सही है। और these winds are offshore monsoon winds, ये भी ऑप्शन सही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, डी पार्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, डी पार्ट आंसर हो जाएगा। ये सारे रीजन सही है। Fourteenth question, during the south western monsoon Tamil Nadu remain dry. ये अभी भी मैंने बताया था तमिलनाडु में बारिश नहीं होती है, किसके कारण? साउथ वेस्टर्न मानसून के कारण। किसके कारण होती है? अगर मैं तमिलनाडु में पूछूं बारिश किसके कारण होती है, it is due to east western monsoon, है ना। ओके, अब पूछता है रीजन क्या है इसका, क्यों नहीं होती है यहाँ पे, ये भी समझने वाली बात है। तो इसका आंसर बहुत ईजी है, it is located in rain shadow area. कैसे एरिया में लोकेटेड है, इसकी लोकेशन ही ऐसी है कि जिसको हम क्या बोल रहे हैं, रेन शेडो एरिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रेन शेडो आंसर हो जाएगा फोर्टीन्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What is the nature of monsoon rain from Guwahati to Chandigarh. देखो क्या होता है, ये आपका इंडिया का मैप हो गया फिर से। देखिए इस चीज़ के लिए माफ़ करना, मैं मैप है बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं बना रहा हूँ बिकॉज मुझे समझाना है, रफ स्केच बना रहा हूँ, ठीक है। चलो गुवाहाटी की बात कर लेते हैं, ये आपका गुवाहाटी है और यहाँ पे आपका चंडीगढ़ है। अब यहाँ पे जब आपका मानसून चल रहा था, ये अपने साथ जब ये हवा जा रही थी लेके, है ना, ये जो मानसून की हवा चल रही थी, जब ये मानसून की हवा चल रही थी मीन्स इसके पास मॉइस्चर था। तो जब जैसे जैसे ये आगे बढ़ता जाता है, जब ये हवा मॉइस्चर वाली हवा आगे बढ़ती जाती है, ये रास्ते में बारिश करवाती हुई चल जाती है। लेकिन जब तक यहाँ पे हम चंडीगढ़ में पहुँचते हैं तो यहाँ पे इसके पास मॉइस्चर बहुत कम बचा होता है। जब चंडीगढ़ में ये हवा पहुँचती है वहाँ पे इसके पास मॉइस्चर बहुत ज़्यादा कम बचा होता है। मीन्स अल्टीमेटली मैं क्या कह रहा हूँ, जैसे जैसे ये मानसून हवा चल रही होती है इसके पास मॉइस्चर होता है, धीरे धीरे ये मॉइस्चर क्या होता जाता है, डिमिनिश होता जाता है, मीन्स कम होता चलता है। मॉइस्चर कम होता चल रहा है तो मीन्स जब तक हम चंडीगढ़ में पहुंचते हैं मॉइस्चर, ये जो आपकी मॉइस्चर वाली हवा है, जब चंडीगढ़ में पहुंचते हैं तब तक मॉइस्चर बहुत ज़्यादा कम हो चुका होता है, जिसके कारण वहाँ पे बारिश क्या होती है, थोड़ी सी कम होती है। तो बट बोलता है what is the nature of monsoon rain from Guwahati to Chandigarh. तो कैसा नेचर होता है, इट इज़ डिमिनिश नेचर. कैसा नेचर है इसका, डिमिनिश नेचर है। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी, आपको थोड़ी हेल्प मिली होगी और आपने अच्छा स्कोर किया होगा इस Test में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है और आप चाहते हो मैं ऐसी ही और भी वीडियोस लेके आऊँ तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बोलना और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और भी ऐसी वीडियो लेकर आने के लिए। ओके बाय, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.